मुजफरपुर की हर गली मुहले गाउं कस्बे की खबर को जानने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकॉन को भी दबाए जिससे वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपको जानकारी मिल सके बिहार में बरते अपराद पर नियंतरिन पाने को लेकर डीजी पी गुपतेश्वर पांडिया काफी गंभी रहें कभी अपराद को लेकर राज्य वदेश में चर्चित रहने वाले जिलों में बेगुसराई सुर्खियों में था उस समय आप्यस अधिकारी गुपतेश्वर पांडिया को एस्पी के रूप में वहां पदस्था पित किया गया बेगुसराय में अपरादिक गिरोहों का बोल बाला था जनता अपरादियों के भय से तुस्त थी उस समय IPS गुपतेश्वर पांडेय ने वहां अपराधियों के विरोध में कमर कसते हुए एक साल में 54 अपराधियों को मार गिरवाई थे जितने भी दुरतांत अपराधी थे वे मारे गए थे और फिर बिहार छोड़कर भूमिकत हो गए थे बिहार में बढ़ते अपराध पर नियंत्रण पाने को लेकर ही तेज तरार्व अपराधियों के लिए कड़क में जाज माने जाने वाले IPS अधिकारी गुपतेश्वर पांडेय के हाथों में बिहार का कमन सौंपते हुए उन्हें DGP बनाया गया, DGP बनते ही वे अपने मातत सीनियर वे जुनियर पुरी सद रवाई भी की, DGP के लगातार अप्थक प्रयास के बाद भी अपराध में कमी नहीं आना कहीं ना कहीं, पुलिस वे भाग में ऐसा है योग आत्मिक रवाईय को भी दर्शाता है जो पुलिस वे भाग वस सरकार के लिए ठीक नहीं है, फिर भी अपराध नियंत्रण को ले पिहार की युवहाँ से अपील करते हुए कहा है कि वे अपराध नियंत्रण में आगे बढ़ कर सहयोग करें, DGP अपना मोबाइल नंबर वा आफिस का फोन नंबर देते हुए अपराधियों के बारे में गुपनिया सूचना देने को कहा है, साथ ही लोगों को भरोसा दिल आया है कि जो भी लोग अपराधियों के बारे में सूचना देंगे उन्हें अतीगोपनिया रखा जाएगा, बिहार के नौजवानों से, आम जंता से, सारे लोगों से, अमन पसंद लोगों से, मैं ये पराथना करता हूँ हाथ जोड़ करके, क्या पुलिस, आपको मालूम ह कौन अपराधी है आपके गाउं में, आपके सहर में, आपके गली में, आपके महले में, कौन लूट करता है, कौन डकेटी करता है, कौन जुआ खेलाता है, कौन सराब बेचवाता है, कौन माफिया है, कौन क्रिमिनल है, सब जानते हैं, आप डर से पुलिस को बताना नहीं चाहते मेरा नाम खुल जाएगा मेरी हत्या हो जाएगी मेरे उपर अपराधी आक्रमन कर सकते हैं मैं आपको भरोसा दिलाता हूं डी जी सेल का एक नमबर देता हूं आप लिग करके रखिए पटना का कोड है 0612 और एक नमबर देता हूं 2294178 2294178 कोई भी गोपनिय सुचना किसी अपराधी के बारे में आप देना चाहते हैं आप इस नमबर पर दे सकते हैं अपना कॉंटेक्ट नमबर छोड़ सकते हैं जुरुत होगी तो आप से संपर्क किया जाएगा दुर्भावना से मत कोई सूचना दिजिए दुस्मन को फसाने के लिए कोई सूचना मत सही में जो अपराधी हैं उनके बारे में जानकारी दिजिए पक्का कारवाई होगी करवाई में थोड़ा समय लग सकता है धिरज मनाय रखिए लेकिन कारवाई होगी और अगर अपराधियों को बारे में गुपनिय सूचना देना है वाट्सप पर कोई मेसेज देना है तो 9, 4, 3, 1, 6, 0, 2, 3, 0, 1. इस नंबर पर बे फिकर हो करके, निश्चिन्त हो करके, पूरी गोपनियता आपकी बनी रहेगी, आप कोई भी सूचना दीजिए, कहां कौन हतियार रखा है, कहां कौन दारू रखा है, कहां कौन डाकु छुपा हुआ है, कहां कौन चोर छुपा हुआ है, कहां डखेती हुआ इसमें कौन अपराधी सामिल थे कहां जो भी सुचना देना है इस नंबर पर दीजिएगा ये डी जी पी बिहार का पासनल नंबर है इस नंबर पर कोई भी दी हुई सुचना पूरी तरह से गोपनिय रहेगी इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं और आप सुचना देकर हमारा सहयोग कर सकते हैं बिहार के लोगों से खासतर के बिहार के नोजवानों से हरे एक जीला से हजारों के संख्या में नोजवान नेरे साथ जुड़े हुए हैं मैं आपको चुनोती देता हूं कि अगर ये बिहार को एक पवित्र भूमी है और इसको इसकी पवित्रता को बनाय रखना है तो अपराधियों को यहां से भगाना होगा अपराधियों पर कारवाई करने होगी और इसमें आपके सहयोग की ज़ुरूत है तो आप सूचना देकर हमारा सहयोग कर सकते हैं बिहार के नोजवानों आप जहां भी हूं जिस गाओं में, जिस सहर में, जहां भी हैं, मेरी आँख बन जाइए, मेरा कान बन जाइए और आप इस नंबर पर जो मैंने बताया है, आप अपराधियों को बारे में सुचना दिजिए हम उस पर कारवाई करेंगे, और ये बिहार की सबसे बड़ी सेवा है मातर भूमी की सबसे बड़ी सेवा है, मनुस्यता का यही मतलब है कि समाज में खुशाली हो, इसके लिए हम लोग कुछ करें, ये अगर करते हैं तो बहुत हमको आपके, इस काम से हमको बहुत ज्यादा ताकत मिलेगी